केंद्र सरकार ने संसद के बजट सत्र में अपनी आर्थिक नीति और राजस्व और राजकोष की तुलना Manmohan सरकार से करते हुए श्वेत पत्र पेश किया था, जिसमें सरकार ने दावा किया है कि आने वाले कुछ वर्षों में भारत पूरी दुनिया में तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनकर उभरेगा। सरकार द्वारा किए गए इस दावे पर Congress ने तीखा हमला बोला है। तो क्या कहा है Congress ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
केंद्र सरकार ने हाल ही में बजट सत्र के दौरान अपनी आर्थिक नीतियों, राजस्व और राजकोष की स्थितियों को स्पष्ट करने के लिए श्वेत पत्र पेश किया था, जिसमें उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan सिंह के नेतृत्व वाली संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार की 10 साल की नीतियों की आलोचना करते हुए कहा कि यूपीए सरकार ने 2014 के पहले 10 साल तक रहकर अंधाधुंध राजस्व व्यय किया है, जिसके लिए उन्होंने बजट से अधिक खर्च करने के लिए जमकर उधार भी लिया और बैंकों को लोन न चुकाने के चलते भारतीय अर्थव्यवस्था की रफ्तार थम गई। इस पर Congress महासचिव Jairam Ramesh ने Congress सरकार से पूर्वोत्तर भारत की स्थिति पर सवाल करते हुए कहा कि सरकार को बेरोजगारी, नोटबंदी, सीमावर्ती इलाकों में तनाव और मणिपुर में हुई हिंसा पर दस्तावेज पेश करने चाहिए। संसद में बजट सत्र 2024 के दौरान पेश किया गया श्वेत पत्र वास्तविकता से कोसों दूर है और यह एक सफेद झूठ पत्र है। पीएम मोदी की आर्थिक नीतियों के कारण ही देश की अर्थव्यवस्था रसातल में चली जा रही है। मौजूदा सरकार में सरकारी कंपनियों को चुनिंदा दोस्तों के हाथों बेचा जा रहा है। यूपीए शासन के कार्यकाल में देश की अर्थव्यवस्था पर लगाए गए श्वेत पत्र का मकसद काले सच को छिपाना है। भाजपा सरकार में भूख, बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और घोर गरीबी अधिकांश भारतीयों की काली हकीकत है। आगे Jairam Ramesh कहते हैं कि Congress पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष MallikarjunKharge ने भाजपा के दावों का खंडन करते हुए बीजेपी के बीते 10 साल के कार्यकाल पर 10 साल अन्यायकाल टाइटल के साथ काला पत्र जारी किया है, जो कि भाजपा के श्वेत पत्र पर सर्जिकल स्ट्राइक जैसा है। DB Live की रिपोर्ट।